नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज कुमार, स्वागत करता हूं दोस्तों आपका अपने चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही एक इम्पोर्टेंट टॉपिक की, जो टॉपिक हमसे किसी भाई ने पूछा है, ऑन चैट पूछा है और ऑन डिमांड आज हम इसको बनाने जा रहे हैं। सो क्या है आज का टॉपिक, थोड़ा सा समझ लेते हैं। दोस्तों जब जब आप Fusion के अंदर अपनी रिपोर्ट वाले पार्ट को सीखना स्टार्ट करते हो तो कई बार इंटरव्यू में आपसे ई टेक्स्ट के बारे में पूछा जाता है, इंटरव्यू में भी पूछा जाता है और कई बार ये बिजनेस की रिक्वायरमेंट भी होती है कि आपको e-text report डिज़ाइन करनी है। तो क्या होती है e-text report, किस लिए ज़रूरत पड़ती है, किस किस तरीके से बना सकते हैं, कितने तरीके के इनके टेम्पलेट होते हैं, किस तरीके से बना करके इनको यूज़र को हैंड ओवर करते हैं, और हाँ कितने तरीके से बना करके Fusion में बना सकते हैं, कितने तरीके से और कितने तरीके से ईबीएस में बना सकते हैं, और क्या और भी कोई तरीका इनको बनाने का हो सकता है। सारी चीज़ों की बात आज हम इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। प्रैक्टिकल सेशंस पे भी बिल्कुल जाएंगे, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, एक एक कोड को आसानी से समझेंगे, आसानी से उसको देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए दोस्तों। तो सबसे पहले पहले लेमैन टर्म में मैं समझाता हूँ कि e-text report है क्या। ई को आप गायब कर दीजिए, टेक्स्ट रिपोर्ट समझिए मेरे हिसाब से। टेक्स्ट रिपोर्ट कुछ नहीं है दोस्तों, जो नोटपैड पर आप अपना नॉर्मली कुछ भी लिखते हैं फिर उसको डॉट टी एक्स टी में जब सेव कर देते हैं तो जो लेआउट लेआउट तो देखो कुछ भी बना सकते हो आप, ई टेक्स्ट ई टेक्स्ट कह रहा हूँ, टेक्स्ट के अंदर आप कोई भी लेआउट बना सकते हो। आप चाहो तो प्रॉपर कॉलम डाल के उनके नीचे उनकी वैल्यूज़ लिख सकते हो, आप चाहो तो प्रॉपर उनके बीच का स्पेस मेंटेन कर सकते हो, टैब के साथ उनके बीच के जो डिस्टेंस है वो मेंटेन। तो ये तो एक लेमैन टर्म की कहानी हुई कि भाई टेक्स्ट वाले जो नोटपैड होता है उस पर मैंने अगर कुछ लिख दिया और उसको सेव कर रहा हूँ तो एक तरीके की मेरी टेक्स्ट रिपोर्ट बन गई। बट अब इसको लॉजिकल तरीके से समझते हैं। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन की बात करते हैं कि क्या होता है मेरा e-text report. देखिए, an e-text report is an RTF based template. मतलब आरटीएफ बेस्ड टेम्पलेट की तो भाई हम पहले भी बनाते थे रिपोर्ट, जब हम ईबीएस के अंदर बनाते थे तो वहाँ पे भी तो हम ई मतलब आरटीएफ वाली रिपोर्ट्स बनाते थे, वहाँ पे भी हम कन कन प्रोग्राम के अंदर अपनी रिपोर्ट का टाइप टेक्स्ट रिपोर्ट रख लेते थे। तो क्या ये वही वाली है? हाँ दोस्तों, बिल्कुल, ये बिल्कुल उसी की तरीके से है, बट थोड़ा सा यहाँ पे टेम्पलेट चेंज हो गया। टेम्पलेट कैसे होते हैं ये बिल्कुल आपको मैं दिखाऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या कह रहा है, an etext template in RTF based template that is use to generate a text output. यही हमने दोस्तों बोला है इन जनरली। अब वो टेक्स्ट आउटपुट किस किस तरीके के हो सकते हैं, तो देखिए यहाँ पर जब हम ईबीएस के अंदर टेक्स्ट रिपोर्ट बनाते थे तो वहाँ पे कोई टाइप नहीं था, जैसे भी बिजनेस की रिक्वायरमेंट होती थी या जैसे भी यूज़र की रिक्वायरमेंट होती थी, या अगर कोई बैंक इंटीग्रेशन किसी मेरे भाई ने किया हो तो बैंक जो अपने स्टैंडर्ड फॉर्मेट देता था या वो वाला फॉर्मेट होता हो, हम एक ही तरीके से अपनी रिपोर्ट को डिजाइन कर पाते थे। बट यहाँ पर Fusion की मैं बात करूं तो Fusion के अंदर E-text report के, क्योंकि E-text report वही है जिसका टेक्स्ट आउटपुट जनरेट होने वाला है, राइट। लेकिन ई टेक्स्ट के अंदर दो चीजें डाल दी कि भाई टेम्पलेट आपके दो तरीके के हो सकते हैं। क्या? एक हो सकता है EDI तरीके का और हो सकता है एक EFT तरीके का। अब ये क्या है, EFT क्या है, नाम से समझ में आ रहा है, इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। दूसरा क्या है, इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज। दोनों के दोनों फॉर्मेट ही दोस्तों मेरे बैंकिंग, पेमेंट, इस तरीके के जो पर्पस है उस तरीके के सिनेरियो में यूज होते हैं। बट जरूरी तो नहीं है कि हमेशा मेरी बैंकिंग या पेमेंट फाइल या कुछ इस तरीके की एक्नॉलेजमेंट या कुछ बनाने के लिए मैं e tax e tax report in general भी आप अपने यूजर के लिए बना सकते हो। यूजर क्या कर सकता है, जब आप E-text report बनाओगे तो उसको पाइप सेपरेटेड बना दो, कॉमा सेपरेटेड बना दो या कोई और डिलीमीटर यूज कर लो, उसके थ्रू बना दो, तो यूजर उसको एक्सेल पे डाल के ब्रेक करके अपना डेटा देख सकता है। या किसी की रिक्वायरमेंट डायरेक्टली है, आपको कोई डिलीमीटर नहीं डालना है, आपको फिक्स्ड स्पेस रखना है कि पहले 10 कैरेक्टर जो है वो कोई आईडी है, अगले 20 कैरेक्टर कोई नाम की वैल्यू है, अगले 10 कैरेक्टर मेरी अमाउंट की वैल्यू है। इस तरीके की बनानी है तो वो मेरी आती है फिक्स्ड वाले फॉर्मेट में EFT के अंदर। लेकिन अगर डिलीमीटर वाली बनानी है तो वो आती है मेरी EDI वाले फॉर्मेट में। तो दो तरीके के यहाँ पे मेरी E-text report हो सकती है। इतना मैंने बेसिक तरीके से यहाँ पे समझ लिया। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या कर रहा हूँ, how it generate the output for user और बैंक। भाई जिसकी भी रिक्वायरमेंट है, भले ही वो यूजर की रिक्वायरमेंट हो या मेरे बैंक की रिक्वायरमेंट हो, वहां पर मुझे किस तरीके से जनरेट करनी है, तो जनरेट करने का फंडा बिल्कुल वैसे ही। थोड़ा सा पीछे लेके चलता हूँ सो दैट मेरे को कंसेप्ट इजीली अंडरस्टैंड हो। अगर मैं पुराने ईबीएस की बात करूँ, देखिए ईबीएस की, ईबीएस के ही ये मेरी एक आरटीएफ रिपोर्ट है। आरटीएफ रिपोर्ट को बनाने के दो तरीके हैं, मैं बिल्कुल यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। भाई या तो आप आरडीएफ से उसका पहले एक्सएमएल बना लो या PL SQL based report का टाइप यूज करके फिर उसका एक्सएमएल बना लो। दोनों तरीके की रिपोर्ट्स के लिए मैंने बना के डाला हुआ है अपनी वीडियोस में, आप देख सकते हो दोस्तों। आप एक्सएमएल बना लोगे, फिर उस एक्सएमएल को किसी भी एक आरटीएफ डिजाइन करो, जैसे कि यहाँ पे वर्ड जो मेरी फाइल होती है उसी को डॉट आरटीएफ करके मैं सेव कर देता हूँ तो मेरी आरटीएफ बन जाती है।
उसके अंदर जैसा भी डिजाइन चाहिए, देखिए ध्यान से समझना दोस्तों, क्योंकि यही कंसेप्ट कॉपी करके Fusion में गया ई टेक्स्ट के अंदर। ये मेरा ईबीएस का, ईबीएस में क्या है, एक हेडर है जिसके अंदर कुछ कुछ मैंने हेडर दे दिए। मैं इनको कुछ कलर, जैसा भी मैं कलर चाहूँ मैं कलर चेंज कर सकता हूँ, जैसा भी मैं फॉन्ट चाहूँ मैं फॉन्ट चेंज कर सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ जो मुझे यहाँ पे करना है, ठीक है। तो एक तो हेडिंग वाली चीज़ होती है, दूसरी होती है उसकी वैल्यूज। अब वैल्यूज सिंगल तो आनी नहीं होती, वैल्यूज आनी होती है मल्टीपल। हेडर मेरा एक बार होता है जो कि नॉर्मल तरीके से हेडर एक बार आना चाहिए, और वैल्यूज मेरी रिपीटेडली उन्हीं वाले कॉलम्स के अंदर आनी चाहिए। तो क्या होता है, एक फॉर लूप चलता है, यहाँ पर एक फॉर लूप चलता है। फॉर लूप कहाँ है मेरा, फॉर लूप ये लिखा हुआ है, जो एफ लिखा हुआ है ये मेरा फॉर लूप है दोस्तों। किसी रीजन से यहाँ पे ये खुल नहीं पा रहा है मेरे अभी सिस्टम पर, बट यहाँ पे सिंपल लिखा होता है कि ये एक लूप है, और देखिए ये फील्ड्स हैं, इन फील्ड्स के अंदर किस तरीके से वैल्यू चिपकाते हैं। प्रोजेक्ट नेम का जो फील्ड एक्सएमएल से आ रहा है वो वैल्यू मैं यहाँ पर प्रिंट कर रहा हूँ। कस्टमर नेम की जो वैल्यू आ रही है उसको मैं यहाँ पर चिपका रहा हूँ। तो इस तरीके से मैं अपने पुराने वाले फॉर्मेट में, पुराने वाला मतलब ईबीएस की बात करूँ, ईबीएस के अंदर एक हेडर बनाता था, एक कॉलम की डिटेल बनाता था, और ये एफ और ई जो लास्ट में लिखे हुए हैं ये मेरे फॉर लूप को यहाँ स्टार्ट कर रहा है और यहाँ पर एंड कर रहा है। तो सेम तरीके से ये तो हुआ मेरा क्या है ईबीएस का तरीका, सेम तरीका Fusion में गया है। कैसे गया है थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो ये Fusion का कंसेप्ट समझ में आया, सॉरी ईबीएस का कंसेप्ट मुझे यहाँ क्लियर हुआ कि किस तरीके से मैं ईबीएस में अपनी टेक्स्ट रिपोर्ट बनाता था। दो तरीके, या तो आरडीएफ से एक्सएमएल बनाता था या PL SQL वाले प्रोग्राम के थ्रू अपनी एक्सएमएल बनाता था। उस एक्सएमएल से आने वाले लेआउट को यहाँ पर हेडर और अपने डेटा वाले फॉर्मेट में चिपका देता था या लगा देता था। देन आफ्टर मेरा रिपोर्ट का आउटपुट ये आ जाता था। मैं इस आरडीएफ को, जो आरडीएफ होती थी, इसको भी मुझे सेपरेटली रजिस्टर करना पड़ता था। ध्यान से समझना दोस्तों, एक बार रिपोर्ट बनाता था और रिपोर्ट के साथ में सेम उसका जो शॉर्ट नेम होता था उससे रिपोर्ट का मैं आरटीएफ को रजिस्टर करता था, तब मेरी जाकर के एक टेक्स्ट रिपोर्ट ईबीएस में बनती थी। Fusion में क्या हो रहा है, Fusion में देखो सिंपली जनरेट करने का तरीका कैसे, वही मैंने बताया। At the run time BI publisher apply this template and input XML data. अभी भी क्या हो रहा है, ईबीएस में भी यही होता था, Fusion में भी यही हो रहा है कि एक एक्सएमएल डेटा क्रिएट होता है मेरा। ईबीएस में दो तीन तरीके से मैं एक्सएमएल डेटा बना सकता था, जो मैंने बता दिया आरडीएफ के थ्रू, PL SQL प्रोग्राम के थ्रू। यहाँ पर, यहाँ पर सिंपली मैं डेटा मॉडल जो बनाता हूँ अपने Fusion में, जो डेटा मॉडल बनाता हूँ उससे ही मेरा जब रिपोर्ट का टाइप मैं अपना चेंज कर देता हूँ तो मेरा एक्सएमएल लेआउट उसी के अंदर होता है। जब सेव एज ए, मैं सेव एज टेम्पलेट करता हूँ या सेव एज डेटा करता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ अभी आगे अपने प्रैक्टिकल में, तो उस टाइम पे मेरा एक्सएमएल लेआउट मेरे डेटा मॉडल के अंदर छिपा रहता है, ठीक है। उसी को क्या करते हैं, उसी को to create an output text file that can be transmitted to the bank और अदर कस्टमर। बिल्कुल क्लियर है, यही हमने बात भी की। Because the output is indented for electronic communication, the etext template must follow very specific format instruction for exact placement of data. तो यही बात इन जनरली हमने की भी है, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं होगी ना कि हमने रिक्वायरमेंट समझ ली, ई टेक्स्ट रिपोर्ट बनानी समझ ली, अब कहाँ कहाँ पर यूज में आ सकती है वो फाइल्स या वो फॉर्मेट्स कैसे होते हैं। तो एग्जाम्पल की बात यहाँ पे कर रहा हूँ, अभी आपको और कुछ नहीं बता रहा हूँ, एग्जाम्पल बता रहा हूँ। तो एग्जाम्पल में जो बैंक्स की, जिन्होंने मेरे भाइयों ने बैंक्स के इंटीग्रेशन किए होंगे ईबीएस के थ्रू या फ्यूजन के थ्रू, वो इजीली इन चीज़ों को अंडरस्टैंड कर पाएंगे, और जिन्होंने नहीं किया है वो भी इजीली समझेंगे, क्योंकि उनको बताने के लिए आज मैं आया हूँ। सो दोस्तों, बैंक में जब कभी भी कोई कंपनी पेमेंट का अपना ऑटोमेशन करती है बैंक्स के साथ, तो बैंक्स वहां पर अपना एक फिक्स्ड फॉर्मेट देता है कि भाई आप ये फॉर्मेट ले लो और इसी फॉर्मेट में आपको अपनी जो ई फाइल, ई फाइल मतलब ई टेक्स्ट फाइल या टेक्स्ट फाइल जो बनानी है वो इस तरीके से बनानी है। फॉर एग्जाम्पल, बैंक की जो पेमेंट फाइल्स होती हैं, चाहे वो इस तरीके की बनी हो चाहे वो इस तरीके की बनी हो, दोनों तरीके की फाइल्स को हम अपने ई टेक्स्ट वाले फॉर्मेट से अचीव कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे एग्जाम्पल को समझने में कोई भी प्रॉब्लम हुई है कि ई टेक्स्ट को किस एग्जाम्पल के लिए, किस पर्पस के लिए यूज किया जा सकता है। थोड़ा सा और नीचे आते हैं, types of e text report मैं बता चुका हूं कि एक्चुअली ई टेक्स्ट रिपोर्ट तो एक ही है, बट उसके डिजाइन को लेकर के यहाँ पर दो टाइप बना दिए गए। दो तरीके की टेम्पलेट है, एक कौन सी है EFT, जिसमें फिक्स्ड फॉर्मेट में आएगा, दूसरा है EDI, जिसमें डीलिमिटर यूज करके हम बना सकते हैं। दोनों के फॉर्मेट में बिल्कुल बाल बराबर डिफरेंस होता है, बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस होता है। दोनों में डिफरेंस भी समझ लेते हैं। किसकी बात कर रहे हैं, इधर बात कर रहे हैं EFT की, कौन सा fixed position based EFT template. इधर कौन सा है, इधर है EDI delimiter based EDI template. तो क्या है डिफरेंस की बात करते हैं। डिफरेंस है मेरा कि an EFT is an electronic transmission of a financial data and payment to the bank in a specific field position format flat file. ज्यादा कुछ डेफिनेशन पे नहीं जाना है, हमें लॉजिक समझना है। डेफिनेशन तो हमें इजीली हर जगह मिल जाएंगी, गूगल पे मिल जाएगी, ओरेकल के डॉक्यूमेंट्स में मिल जाएगी। हमें समझना है कि अगर मुझे इस तरीके की फाइल बनानी है, फिक्स्ड, फिक्स्ड लेंथ की तो हम अपने EFT वाले टेम्पलेट को यूज करेंगे। दोनों टेम्पलेट मैं दिखाऊंगा आपको दोस्तों, इनके प्रैक्टिकल भी कराऊंगा। तो EFT वाला फॉर्मेट हमें चूज करना है। अगर इस तरीके की बनानी है कि चाहे इनवॉइस नंबर चार डिजिट का क्यों ना हो, लेकिन स्पेस लग के आर पैड एल पैड के थ्रू स्पेस लगाऊं और फिर अपना डिलिमिटर यूज करके फिर इनवॉइस का नंबर लेके आऊं, भले ही इनवॉइस नंबर कितना भी छोटा है लेकिन ये डिस्टेंस उतना ही होना चाहिए। क्यों? क्योंकि this is a template of EFT, fixed template है, फिक्स्ड लेंथ वाला टेम्पलेट है। ठीक है दोस्तों, तो ये EFT का टेम्पलेट मुझे समझ में आ गया कि अगर फिक्स्ड लेंथ वाला कुछ बनाना है मुझे तो इजीली मैं यहाँ पर इस तरीके का टेम्पलेट, इस तरीके का टेम्पलेट EFT वाले को यूज करके बना सकता हूँ। दूसरा कौन सा है? दूसरा है EDI वाला। EDI वाले की भी डेफिनेशन यहाँ पे इजीली लिखी हुई है दोस्तों, इजीली आप पढ़ सकते हो। तो डेफिनेशन पे यहाँ भी नहीं जा रहे। अगर आपको इस तरीके से बनानी है कि साइज मेरी वैल्यूज का कितना भी हो, देखिए डिफरेंस समझिए, इस वाली लाइन को देखिए 5002 वाली को और यहाँ पर भी 5002 वाली को देखिए, इसमें डिफरेंस है कि मेरा डिलिमिटर वहीं पर आ गया जहां पर मेरी जो साइज था या जो इंफॉर्मेशन थी कॉलम की खत्म हुई, देन दूसरा स्टार्ट हुआ, देन तीसरा स्टार्ट हुआ, देन चौथा हुआ। लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर प्रॉपर स्पेसिंग, भले ही वैल्यू कितनी भी छोटी हो लेकिन जितने का मैंने स्पेसिंग या लेंथ डिसाइड कर दिया उतना आया। तो दोनों टेम्पलेट मेरे सामने है, EFT हो या EDI हो। तो होपफुली टेम्पलेट को देख के आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके का डिजाइन मेरा जाकर के ई टेक्स से बनेगा। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं इसमें। आज के सेशन में हम बहुत सारी चीज़ें समझने वाले हैं ई टेक्स से रिलेटेड। यहाँ पर ई टेक्स के मैंने दोनों के लेआउट और लेआउट नहीं देखे, दोनों के आउटपुट फाइल्स हमने देख लिए कि किस तरीके के जो फाइल्स बनती है वो कैसी बनती है। अब चलते हैं इसके स्ट्रक्चर पे कि EFT का क्या स्ट्रक्चर है और EDI का क्या स्ट्रक्चर है, कौन से वो टेम्पलेट है जिनको यूज करके ये वाला आउटपुट बनता है और ये वाला बनता है। क्या चेंज कर दिया ओरेकल ने जो उसको ई टेक्स के लिए दो टेम्पलेट बनाने पड़े। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा ऊपर जाता हूँ दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर मैं केवल स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ। स्ट्रक्चर क्या है मेरा, ई टेक्स का स्ट्रक्चर। उसने क्लियरली बताया कि भाई दो स्ट्रक्चर है, एक EFT वाला है जो ये वाला है, दूसरा है EDI वाला है ये वाला है। दोनों को कैसे समझेंगे? सबसे पहला, इसमें तीन तीन लेयर होती हैं दोस्तों। अब तीनों लेयर को ध्यान से समझिए दोस्तों। एक लेयर है हेडर इंफॉर्मेशन, जो ये लेके आ रहा है, जो हेडिंग्स बना रहा है। कौन कौन सी हेडिंग्स बना रहा है? इनवॉइस आईडी एक हेडिंग है, इनवॉइस नंबर एक हेडिंग है, अमाउंट एक हेडिंग है, इनवॉइस डेटा एक हेडिंग है। ये है दोस्तों ई F T कहाँ लिखा हुआ है? फिक्स्ड पोजीशन बेस्ड टेम्पलेट यहाँ लिखा हुआ है। कैसा आउटपुट बनाएगा? ये आउटपुट बनाएगा मेरा दोस्तों इस तरीके का, ठीक है। फिक्स्ड वाला जो आउटपुट बना रहा है वो ये वाला बना रहा है। क्या हो रहा है इसमें देखिए, इनवॉइस नंबर एक मेरा कॉलम है, दूसरा column in, sorry invoice number, amount का एक कॉलम है, इनवॉइस डेट का एक कॉलम है। और देखिए लिखा हुआ है, इसमें मैंने कहीं पे भी स्पेस नहीं दिया हुआ है, मतलब space in the sense underscore नहीं दिया हुआ वैल्यूज में, जबकि कॉलम, क्योंकि हेडिंग तो मैं कैसे भी रख सकता हूँ। देखिए हेडिंग यहाँ पर मैंने इस तरीके से दे रखी है, हेडिंग तो मैं कैसे भी दे सकता हूँ जैसा मेरा मन करे। तो हेडिंग्स और डेटा वैल्यूज में डिफरेंस भी देखना है यहाँ पर। तो क्या हुआ हेडिंग्स के अंदर, हेडिंग्स के अंदर मैंने तीन जो लेयर है, कौन सा एक लेयर ये है, इसको मैं एक नंबर बोल रहा हूँ, दूसरा लेयर मेरा ये वाला है लेबल वाला, दो नंबर बोल रहा हूँ, तीसरा वाला मैं मेरा यहाँ से लेके यहाँ तक है, तीन नंबर बोल रहा हूँ। क्या हो रहा है, फर्स्ट में मैं बता, मैं बता रहा हूँ कि मेरा टेम्पलेट किस तरीके का है, क्यों थोड़ा कोरिलेट भी करते हैं पुराने वाले से, पुराना वाला टेम्पलेट ही है। अब यहाँ पे तो मैं कोई टेम्पलेट टाइप बता ही नहीं रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मेरी टेम्पलेट रिलेटेड इंफॉर्मेशन कहाँ सेव होती थी, जब मैं अपने आरटीएफ को एक्सएमएल पब्लिशर के अंदर जाकर सेव करता था, तो वहां पर मेरी ये इंफॉर्मेशन कि मैं एक आरटीएफ अपनी रजिस्टर कर रहा हूं, ये इंफॉर्मेशन जो यहां पर फर्स्ट लेयर पे सेव हो रही है टेम्पलेट के अंदर ही, ये इंफॉर्मेशन मेरी वहां पर सेव हो जाती थी कि मैं एक आरटीएफ यहां पर अटैच कर रहा हूं। दूसरी लेयर क्या है, दूसरी लेयर थी हेडिंग की, तो हेडिंग मैं यहां पे भी डिसाइड करता था। बिल्कुल यही आउटपुट दोस्तों इसी तरीके का बनेगा, आपने देखा था फाइल मेरी। तो हेडिंग वाला सेक्शन कौन सा है, हेडिंग वाला सेक्शन दोनों के अंदर ये वाला है। EFT के अंदर क्या है, टेम्पलेट को अभी समझेंगे, अभी सेक्शन की बात करें तो सेकंड सेक्शन हेडिंग का है, थर्ड सेक्शन था मेरा किसका, डेटा का। थर्ड सेक्शन के अंदर मेरी वैल्यूज है, मैं कॉलम बताऊंगा कि किस किस कॉलम की वैल्यूज आनी चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे बता दिया थर्ड वाले के अंदर। थर्ड वाला सेक्शन यहाँ पे कहाँ है, थर्ड वाला सेक्शन यहाँ पर ही है। थर्ड वाले सेक्शन की वैल्यूज रिपीटेड कैसे हो रही है, इस फॉर लूप से हो रही है, जो ये एफ लिखा हुआ है और ये फॉर लूप लास्ट में एंड हो रहा है, इससे एंड हो रही है। यहाँ पे भी ऐसा ही है, ये जो लेबल है जी वन, ये मेरा वही फॉर लूप है और ये मेरा फॉर लूप यहाँ पर एंड हो गया, ठीक है। तो फॉर लूप के अंदर जितनी भी वैल्यूज होंगी वो मेरी सीक्वेंशियली इन कॉलम्स के अंदर, इनवॉइस आईडी के अंदर इनवॉइस आईडी, नंबर के अंदर नंबर, अमाउंट के अंदर अमाउंट और डेट के अंदर डेट, मेरी ये वैल्यूज वहां पर आकर के एक एक करके फिक्स होती रहेंगी, चिपकती रहेंगी और मेरा लेआउट बनता जाएगा। EDI के केस में, EFT के केस में भी देखिए, ये रहा मेरा थर्ड वाला सेक्शन जहां पर वो फॉर लूप स्टार्ट हुआ और फॉर लूप मेरा एंड हो गया, ठीक है। तो ये मेरी जो चीजें हैं जीवन वाली, ये जीवन वाली चीज मेरी फॉर लूप है जो मेरे लूप को यहाँ पर चला रही है, ठीक है। तो दोनों पुराना वाला टेम्पलेट हो ईबीएस वाला या नया वाला टेम्पलेट हो, मेरा किसका, फ्यूजन का। फ्यूजन में दो टेम्पलेट हैं, EDI और EFT, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है दोनों।
फर्क क्या है सामने दिख रहा है, फर्क भी। अब इनके फर्क की बात करते हैं। सबसे पहले EDI की बात कर रहा हूं, क्योंकि EDI मेरा सिमिलर था पुराने वाले ईबीएस से। कुछ नहीं, कोई स्पेस नहीं देना है, कोई बीच में डिस्टेंस नहीं। सिंपल बताया, प्रोजेक्ट नेम के नीचे प्रोजेक्ट नेम है, कस्टमर नेम के नीचे कस्टमर नेम, प्रॉपर्टी नेम के नीचे प्रॉपर्टी नंबर है। इसी तरीके से यहाँ पे भी बताया, बस एक लेंथ बता दी कि इनवॉइस आईडी का लेंथ जो है वो ट्वेंटी हो सकता है, ठीक है। फिर क्या है, फिर मैंने थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूं दोस्तों, थोड़ा इजी समझ में आएगा। जूम ज़्यादा बड़ा हो गया, पर चलो देख लेते हैं। ये मैंने क्या किया, ये मैंने बताया कि इनवॉइस आईडी जो है वो मेरा ट्वेंटी कैरेक्टर का हो सकता है, इनवॉइस नंबर मेरा फिफ्टी का हो सकता है, अमाउंट टेन का हो सकता है, थर्टी का डेट हो सकता है। और इनके बीच में ई टेक्स्ट का जो डेलिमिटर है वो मैंने पाइप यूज किया। अगर आप देखोगे पाइप सिंगल कोट्स के अंदर पाइप है तो उसकी लेंथ एक हो सकती है, यहाँ पे भी एक हो सकती है। सेम ये तो हेडर की वैल्यू हुई, क्योंकि देखिए टेबल हेडर, ये हेडर की बात हुई। अब इसी को जब मैं कॉलम पे लेके जाऊंगा तो कॉलम भी तो मेरे उसी सीक्वेंस में वहीं चिपकेंगे उन्हीं के नीचे, बस फर्क आएगा तो फॉर लूप का। तो ये देखिए ट्वेंटी, यहाँ पे भी ट्वेंटी है, ठीक है, सेम होगा, ऊपर और नीचे सेम होगा। ये देखिए गलती से मैंने यहाँ सिक्सटी लिख दिया, बट ये भी फिफ्टी रहेगा, ये भी फिफ्टी रहेगा, ये टेन है, ये इस टेन के साथ रहेगा, ये थर्टी है, ये इस थर्टी के साथ रहेगा। और ये वैल्यू सिंपली इन कॉलम्स के नीचे आकर के एक एक करके मेरी लगती जाएंगी और मेरा लेआउट का जो आउटपुट है वो बनता जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये मैंने किसको समझ लिया, ये मैंने EDI को यहाँ इजीली समझ लिया। EFT में थोड़ा सा डिफरेंस है, आपको उसका साइज बताना है बट अलग तरीके से। कैसे, देखिए यहाँ ट्वेंटी बताया है, यहाँ भी ट्वेंटी बताया, बट क्या बताया मैंने, बताया कि वन से लेकर के जो ट्वेंटी लेंथ बनेगी, जो ट्वेंटी लेंथ बनेगी वो इनवॉइस आईडी कहलाएगी मेरी। यहाँ पे भी यही बताया, वन से ट्वेंटी इनवॉइस आईडी। फिर क्या बताया, फिर मैंने बताया कि ट्वेंटी वन से लेकर के तीन वैल्यूज अगर मैं और जोड़ दूं तो मेरा आर के साथ राइट हैंड साइड में एक पैड लगेगा स्पेस का, राइट में पैड लगेगा स्पेस का और पाइप लगेगा तीन की वैल्यू के साथ। ये कितना हो गया, पहली वैल्यू बीस, तीन और आया तो देखिए यहाँ पे इक्कीस से तीन और जोड़ा चौबीस, चौबीस से पचास तक की वैल्यू, चौबीस से पचास तक की वैल्यू मेरी इनवॉइस नंबर रहेगा। चौबीस से पचास कितना हो गया, सेवेंटी फोर, सेवेंटी फाइव से लेकर थ्री अगर और जोड़ता हूं, मेरा यहां पर एक ये सेपरेटर रहेगा, पाइप सेपरेटर। फिर, फिर यहां पर सेवेंटी एट से लेकर के टेन कितना हुआ, सेवेंटी एट से टेन हुआ एटी एट, मेरा अमाउंट रहेगा। एटी नाइन से थ्री जोड़ा कितना हुआ नाइन्टी वन, यहां तक मेरा स्पेसर या बीच में सेपरेटर रहेगा। और नाइन्टी वन तक यहां तक होगी नाइन्टी वन, नाइन्टी टू से वन टू टू तक मेरा इनवॉइस डेट रहेगा। तो इस तरीके से मैंने अपना EFT में एक एक वैल्यू की, एक एक कॉलम का साइज डिफाइन किया कि कितने कितने साइज, साइज कहाँ लिखे हुए हैं, साइज है ये वाला, पहला ट्वेंटी का है, दूसरा तीस का है, फिर पचास का है, फिर ये थर्टी का है, फिर ये इतने का है, फिर ये इतने का है, और ये थोड़ा ज़्यादा लिख दिया, यहाँ पर लिखना चाहिए मुझे थर्टी, ये थर्टी का है। ये थर्टी का लिखने के बाद मेरी वैल्यूज़ यहाँ पर इसी तरीके से एक्सटेंड होती चली जाएंगी दोस्तों, समझ रहे हो। दोनों के स्ट्रक्चर भी समझ लिए, दोनों का डिफरेंस भी समझ लिया, दोनों के आउटपुट्स भी समझ लिए, कितने टाइप्स के मेरे हो सकते हैं वो भी मैंने समझ समझ लिए, ठीक है। और इस पर्पस के लिए यूज होते हैं वो पर्पस भी मैंने समझ लिए, क्या इनकी डेफिनेशंस होती हैं वो भी समझ लिए। होपफुली दोस्तों ई टेक्स्ट का बेसिक अगर बोलूँ थ्योरेटिकल इंफॉर्मेशन मैंने इस पूरी की पूरी जो वीडियो के जो हमारा ये सेशन है इसमें दे दिए। होपफुली आपको समझ में आया होगा। बहुत लेमैन टर्म में बहुत सिंपल तरीके से मैंने आपको समझाने की यहाँ पे कोशिश की है, आपको समझ में भी डेफिनेटली आया होगा। ई टेक्स्ट को लेकर जिसके भी दिमाग में जो भी कुछ है सब कुछ इसी वाले वीडियो से सिंपली क्लियर हो जाएगा। अब क्या बचता है, बचता है तो बचता है मेरा कि किस तरीके से ये EFT वाला टेम्पलेट यूज करके हम बनाएंगे अपना ये लेआउट, किस तरीके से EDI वाला टेम्पलेट यूज करके हम ये बनाएंगे। बचता है तो ये, तो आगे के सेशंस बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, आपको अच्छे से समझना है, आपको प्रैक्टिस भी करनी है, तो आगे की सेशंस देखिएगा जहां पे प्रॉपरली आपको ये समझ में आएगा कि EDI और EFT template को यूज करके किस तरीके से मैं अपनी e-text report, जो एक टर्म है Fusion में, जो एक ई टेक्स्ट का टर्म है, वो मेरा प्रॉपरली क्लियर हो जाएगा। कभी भी बैंक से रिलेटेड, पेमेंट से रिलेटेड, कोई बैंक के साथ इंटीग्रेशन होना है, बिल्कुल नहीं घबराना है, यही वाली फाइल्स वहां पे जाके बनती है, तो इजीली आप बहुत सिंपल तरीके से ये बना सकते हो। सो दोस्तों अपने भाई की इस छोटी सी मुहिम को सपोर्ट जरूर करना, अपने भाई को मोटिवेट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, उन लोगों तक वीडियोस के और चैनल के लिंक शेयर करना जो सच में आगे बढ़ना चाहते हैं या लेमैन टर्म में हिंदी में प्रॉपर तरीके से एक एक कंसेप्ट को इजी तरीके से समझना चाहते हैं, कंसेप्चुअली, ना कि डेफिनेशंस को रीड करके या किसी और चीज़ को पढ़ के। अपने भाई को सपोर्ट करने के लिए इसी तरीके से अपने कमेंट, अपने सजेशंस, अपनी रिक्वायरमेंट ऐसे ही दोस्तों भेजते रहिए। मैं इसी तरीके से आपके साथ अपनी इंफॉर्मेशन को, अपनी नॉलेज को शेयर करता रहूँगा, खुद भी आगे बढ़ूंगा और आपको भी आगे बढ़ाऊंगा। ठीक है दोस्तों, फिर से मुलाकात होगी एक नए कंसेप्ट में, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। Thank you so much.